आध्यात्मिक जगत में स्रीगुरु अर्जन देव जी का उच्चितम स्थान है जो की शांती पुँझ और सहीदों के सर्ताज सिखों के पांचमे गुरु थे विधुता से परेपूर्ण गुरु साहिब ने भाई गुरु दास के सहयोग से सोला सा चार इस्वी में गुरु गरंद साहिब का अध्वितिय संपादन किया गुरु रामदास जी के सुपुत्र गुरु अर्जन देव जी अत्यन्त ही शांत वा गंभीर स्वभाव के तो थे ही साथ ही मानव कल्यान, संगत सेवा, सभी धर्मों के प्रतिसने, उनके महानतम व्यक्तित्तों के अभिन अंग भी थे लेकिन कटरपंथी मुगल शाशक जहांगीर को यह सब बरदास्त नहीं था, वह अपने धर्म के अलावा किसी और धर्म को पसंद ही नहीं करता था इसलिए क्रूरता से वशिभूत जहांगीर ने गुरु जी को बहुत आमानविये यातनाई दी गुरु जी को गर्म तवे पर बैठा कर उन पर तबती रेत डाली गई लेकिन ये यातनाई भी उनकी निस्ठा को भंग नहीं कर सकी एवं उन्होंने हस्ते हस्ते यही अरदास की तेरा किया मीठा लागे, हर नाम पदारत नानक मागे और आज के ही दिन 1606 भी में धर्म और मानव कर ल्यान हे तू गुरु जी शहीद होकर परमात्मा में जिवती जिवत समागे आज समस्त आयमसी परिवार पांच में पात्सा स्री गुरु अरजन देव जी के शहीदी दिवस पर उन्हें कोटी-कोटी प्रणाम करता है वाहे गुरु जी का खाल्सा, वाहे गुरु जी की फतह है गुड़ा एमसी जिन लोगों ने आयमसी बिजनस पेज को सब्सक्राइब नहीं किया है वो कृपिया हमें सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पे क्लिक करें जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले